हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत खास होने वाला है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में आप सभी को कक्षा 10 के गणित का सबसे महत्वपूर्ण वायरल प्रश्न को बताने वाले हैं, जो आपके 2024 के बोर्ड के एग्जाम में 101% फ्रेंड्स आने वाले सवाल हैं। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में आप सभी को पाँच कड़ी में दो, तीन कड़ी में दो, दो प्लस कड़ी में तीन, पाँच माइनस कड़ी में तीन और पाँच प्लस कड़ी में तीन के जो प्रश्न होते हैं, आपको कैसे अपरिमेय संख्या सिद्ध करना है आप सभी को बताने वाले हैं। फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने सवाल है कि सिद्ध कीजिए पाँच कड़ी में दो एक अपरिमेय संख्या है। फ्रेंड्स, इस प्रश्न को आप कैसे हल करेंगे? देखिए फ्रेंड्स, जब भी इस प्रकार के प्रश्न आपके सामने आए तो पहले आप लिखिएगा हल, ठीक है। पहले हल लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स, जब भी आपको अपरिमेय संख्या सिद्ध करना होगा तो पहले आप मान लीजिएगा माना, ठीक है, माना लिखेंगे और लिखेंगे पाँच करड़ी में दो, इसको क्या मानेंगे, एक परिमेय संख्या मानेगा, परिमेय संख्या है, ठीक है फ्रेंड्स। जो यहाँ पर अपरिमेय सिद्ध करना रहेगा तो पहले इसको क्या मानेगा, पाँच कड़ी में दो क्या है, एक अपरिमेय, सॉरी दोस्तों, एक परिमेय संख्या है। देखिए एक परिमेय संख्या है तो आप इसे लिख कैसे सकते हैं, ये लिखेंगे पाँच कड़ी में दो, जब परिमेय संख्या है तो इसे क्या लिखेंगे, ए अपान बी मान लीजिए, क्या मानेंगे, ए अपान बी। यहाँ लिखिए कि ए और बी है, जो ए कामा बी है क्या है आपका, स अभाज्य संख्या है, क्या है, स अभाज्य, अभाज्य संख्या संख्या है, ठीक है, इस तरह मान लीजिएगा। और लिखिएगा जो बी यहाँ पे जो हर में है friends, B is not zero, यानी बी का मान जीरो आपका नहीं होना चाहिए, इतना चीज़ लिखना पड़ेगा। अब फ्रेंड्स देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आप पाँच को क्या करेंगे, पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पे होगा करड़ी में दो बराबर ए अपान पाँच बी हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। जब यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आप लिखिएगा फ्रेंड्स, चूँकि जो पाँच हुआ, ए हुआ और बी हुआ, ये क्या है फ्रेंड्स, आपका पूर्णांक है, क्या है, पूर्णांक है, ये पूर्णांक हो गया। तो फ्रेंड्स इसका मतलब ये हुआ, इसलिए लिखेंगे आप कि पाँच ए, ए अपन कितना है, ए अपन पाँच बी है, पाँच बी एक परिमेय, परिमेय संख्या संख्या है। देखिए जैसे पाँच ए और बी को पूर्णांक लिखेंगे तो ए अपान पाँच भी एक परिमेय संख्या होगा, जिसे हम पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स आपको पता है ए अपान पाँच बी एक परिमेय संख्या है, तब आपका क्या होगा फ्रेंड्स, तब करड़ी में दो भी एक परिमेय संख्या होगा, एक परिमेय संख्या होगा। ठीक है, यदि ए अपन पाँच भी क्या है, परिमेय संख्या है, तो इसका मतलब करड़ी दो भी क्या होगा, एक परिमेय संख्या होगा। लेकिन फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे क्या है, आपको पता है, चूंकि हमें पता है, हमें पता है कि करड़ी दो जो होता है एक अपरिमेय संख्या, अपरि, अपरिमेय संख्या संख्या है। क्या है कि करड़ी दो क्या है फ्रेंड्स, आपको अपरिमेय संख्या है। जब ये करड़ी दो एक अपरिमेय संख्या है, इसका मतलब इसलिए, इसलिए फ्रेंड्स क्या होगा कि जो हम यहाँ पे माने हैं, जो यहाँ पे कथन माने हैं फ्रेंड्स कि पाँच कड़ी दो एक परिमेय संख्या है, तो इसका मतलब हुआ कि ये कथन क्या होगा, यह कथन विरोधाभास है। क्या है, विरोधाभास। यह तथ्य या कथन क्या है फ्रेंड्स, विरोधाभास। जो यहाँ पे माने हैं फ्रेंड्स, ये कड़ी दो एक अपरिमेय संख्या है, जो कि यहाँ पे इसके हिसाब से कड़ी दो क्या हुआ, परिमेय संख्या, लेकिन यहाँ कड़ी दो क्या होता है, अपरिमेय होता है। तो जो कथन माने फ्रेंड्स क्या होगा आपका विरोधाभास, मतलब होता है कि एक दूसरे के अपोजिट है। ठीक है, और फ्रेंड्स देखिए जैसे ही यहाँ पे आप लिखेंगे तो यहाँ पे लिखिएगा अतः, क्या लिखना है फ्रेंड्स अगला स्टेप में, अतः पाँच कड़ी दो एक अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या है। क्या है, अतः पाँच कड़ी में दो क्या है आपका, एक अपरिमेय संख्या है, जो कि आपको यही सिद्ध करना था। ये देखिए फ्रेंड जितना स्टेप लिखें इसी तरह आपके बोर्ड के एग्जाम में आप सभी को, चाहे आपका अर्धवार्षिक परीक्षा हो चाहे आपका बोर्ड एग्जाम हो, इसी प्रकार से सवाल को हल करना है। देखिए फ्रेंड्स जिस प्रकार से आप यहाँ पे पाँच कड़ी में दो क्या किए हैं, अपरिमेय संख्या सिद्ध किए हैं, सेम टू सेम इसी प्रकार से तीन कड़ी दो भी आपको अपरिमेय संख्या इसी तरह लिखना है। बस क्या करना है, पाँच की जगह पे तीन लिख लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, पाँच की जगह पे तीन लिखेंगे तो तीन कड़ी में दो भी एक अपरिमेय संख्या सिद्ध हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को हल करते हैं।
आपका देखिए दूसरा सवाल है कि सिद्ध कीजिए कि दो प्लस करणी तीन एक अपरिमेय संख्या है। तो फ्रेंड्स देखिए जब भी आप परिमेय संख्या सिद्ध करना होगा तो पहले आप यहाँ पे मानिएगा, ठीक है। देखिए क्या मानेंगे, यहाँ पे लिखिएगा माना, माना दो प्लस करणी तीन। देखिए अपरिमेय सिद्ध करना तो क्या मानेंगे आप, यहाँ पे मान लीजिएगा आप परिमेय संख्या, यानी दो प्लस करणी में तीन क्या है, एक परिमेय संख्या है। क्या मानेंगे, परिमेय संख्या है, ठीक है। परिमेय संख्या जैसे ही मानेंगे इसका मतलब क्या होगा कि यहाँ पे आप लिखिएगा कि दो प्लस करणी में तीन बराबर ए अपान बी, जहाँ पे आप लिखिएगा कि ए कामा बी क्या है आपका, सअभाज्य संख्या है, सअभाज्य संख्या है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स सअभाज्य संख्या का मतलब होता है कि दो संख्याओं को जब एच सी एफ एक आता है तो वो दोनों संख्या क्या कहलाता है, सअभाज्य। यहाँ पे आपका बी इज नॉट क्या होगा, जीरो, बी का मान कभी भी जीरो नहीं हो सकता है। अब देखिए फ्रेंड्स जब इतना माने हैं आप तो क्या करना है, दो के इधर पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पे होगा करणी में तीन, ये होगा ए अपान बी माइनस दो इधर आ जाएगा, ठीक है। जैसे ही फ्रेंड्स इस साइड आप पक्षांतर करेंगे, इसको दो को इधर कर दीजिए। अब इसको थोड़ा सा आप हल कर लीजिए या डायरेक्ट यहाँ पे देखिए लिखिएगा, क्या लिखेंगे इस प्रकार कि दो हुआ, ए हुआ और बी हुआ, ये क्या है आपके पूर्णांक है, क्या है, पूर्णांक है, पूर्णांक है लिख लिए। इसका मतलब देखिए जैसे ही पूर्णांक यहाँ पे लिखेंगे तो अब क्या करना है आपको, क्या लिखना है ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे लिखिएगा आप कि ए अपान बी माइनस दो क्या होगा, एक परिमेय संख्या होगा, परिमेय संख्या होगा, ठीक है। जैसे ही परिमेय संख्या लिखेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, परिमेय संख्या होगा, अतः, अतः देखिए ये आप ए अपन बी माइनस दो परिमेय संख्या पूरा हुआ, इसका मतलब करणी तीन क्या होगा, करणी तीन एक परिमेय संख्या होगा, परिमेय, परिमेय संख्या होगा, ठीक है, परिमेय संख्या होगा। लेकिन फ्रेंड्स, लेकिन यहाँ पे लिख लीजिए परंतु, परंतु हमें पता है कि करणी तीन क्या होता है, अपरिमेय संख्या होता है, अपरिमेय संख्या होता है, अपरिमेय संख्या होता। आपको पता है फ्रेंड्स कि कड़ी तीन क्या है कि अपरिमेय संख्या होता है। अतः लिख सकते हैं यहाँ पे, अतः देखिए, अतः लिखिएगा कितना कि दो प्लस करड़ी में तीन एक अपरिमेय में संख्या है। क्या लिखेंगे? अपरिमेय। अतः दो प्लस कड़ी में तीन क्या है? एक अपरिमेय संख्या है। जैसे ही कड़ी तीन में आपको जोड़े चाहे घटाएं वो अपरिमेय संख्या ही होता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इस प्रकार से सवाल को फ्रेंड्स हल करना था। जैसे यहाँ पे फ्रेंड्स आप सवाल हल किए हैं कि दो प्लस कड़ी तीन एक अपरिमेय संख्या है, एकदम सेम टू सेम फ्रेंड्स उसी प्रकार से आपको यहाँ पे सिद्ध करना है कि पाँच प्लस करड़ी में तीन जो आपको बताए थे, इसके अलावा पाँच माइनस करड़ी तीन दे दे, इसको भी आपको इसी प्रकार से जैसे यहाँ पे आपको हल कराएंगे दो प्लस करड़ी में तीन क्या है, यहाँ पे क्या हल कराएं फ्रेंड्स, दो प्लस करड़ी तीन एक अपरिमेय संख्या है, तो उसी प्रकार से पाँच प्लस करड़ी तीन और पाँच माइनस करड़ी तीन आप सिद्ध कर लेंगे। इस पूरे सवाल को एक बार आप फ्रेंड्स देख लीजिए, इसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में आपको हल करना है। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।